हाय एवरीवन, स्वागत है आपको एक नए video में। समझते हैं इस video में कि गूगल पे में QR code और स्कैनर को कैसे download करें और अपना दुकान या स्टॉल पर कैसे लगाएं। तो गूगल पे के थ्रू आप पैसा फ़ोन पे के मोबाइल नंबर से थ्रू ले रहे हैं तो उससे आपका आइडेंटिफिकेशन कस्टमर के पास चला जाता है, जिससे आप फ्रॉड होने का शिकार बन सकते हैं। तो आपको गूगल पे से QR code और स्कैनर को download कर लेना है और आप साइबर कैफ़े में जाके प्रिंट आउट करके अपने दुकान या स्टॉल पर लगा दें, ताकि कोई भी कस्टमर आपका दुकान पर पेमेंट करे तो स्कैनर के थ्रू आपका पेमेंट आ जाए और आपका आइडेंटिफिकेशन उसके पास ना जाए। तो कैसे download किया जाता है google pay QR code और स्कैनर, तो इस video में पूरे जानकारी दिया जाएगा। तो चलिए video को कर देते हैं स्टार्ट। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरा हर video को नोटिफिकेशन इस चैनल पर देखने को मिलता रहेगा और मैं इस प्रकार से वीडियो डालता रहता हूँ। तो चलिए कर देते हैं video को स्टार्ट। आपको कुछ इस प्रकार से अपना फ़ोन में गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जहां भी आपका फ़ोन में गूगल पे एप्लीकेशन होगा सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन कीजिएगा आपको गूगल पे के आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। आपको यहाँ पे देख सकते हैं, फर्स्ट में आपको स्कैन के QR code, pay contact, pay phone number, bank transfer, pay UPI ID, self transfer, pay bill, mobile recharge. आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। फर्स्ट में आपको सर्च बार में यहाँ पे देख सकते हैं, आपको रिसेंटली जो पेमेंट किए हैं वो पेमेंट आपको इस प्रकार से क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप मर्चेंट पेमेंट यानी कि QR code से किसी को पेमेंट किए हैं या फिर अपना फ्रेंड को या मोबाइल नंबर से पेमेंट किए हैं, तो आपको रिसेंटली कुछ इस प्रकार से यहाँ पे दिखाई देगा। ऊपर में यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे बैक के आ जाना है। आपको यहाँ कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा और आपको यहाँ पे देख सकते हैं दाहिना साइड में यहाँ देखने को मिल जाता होगा आपको लोगो यानी कि गूगल पे का यहाँ पे आइकॉन। अगर आपका आइकॉन में फ़ोटो लगा हुआ तो फ़ोटो दीजिएगा, आपको आ, कुछ नहीं लगा हुआ तो आपको सिर्फ आइकॉन दिखेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दाहिना साइड आपको उस फोटो के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। आपका जिस नाम से गूगल पे चल रहा है आपका नाम दिख जाएगा और जिस नंबर से गूगल पे एप्लीकेशन चल रहा है उस नंबर पूरा दस डिजिट आपको दिख जाएगा। आपको उसके बाद आपको यूपीआई आईडी जो है गूगल पे का उसका नंबर के नीचे दिख जाएगा और दाहिना साइड में आपको फ़ोटो और QR code का लोगो दिख जाएगा। तो हमें गूगल पे का QR code और स्कैनर का जो स्कैन QR code होता है उसको हमें download करना है। तो चलिए यहाँ फ़ोटो और स्कैन कोड यहाँ पे दिख रहा है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपको कुछ इस प्रकार से जो स्कैन कोड है आपको दिख जाएगा। आपका बैंक अकाउंट में आपको मल्टीपल बैंक अकाउंट ऐड है। अगर आपका गूगल पे में एक नंबर पर मल्टीपल बैंक अकाउंट ऐड है यानी एक से अधिक बैंक अकाउंट है तो आपको एक से अधिक QR code दिखाई देगा। लेकिन आपको जिस बैंक अकाउंट को आप स्कैन कोड download करना चाहते हैं उसी के ऊपर आपको क्लिक करते हैं। चलिए यहाँ पे तीन बैंक अकाउंट एक मोबाइल नंबर पर यहाँ पर दिख रहा है।
यानी कि यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है, बैंक ऑफ इंडिया का है, वनांचल ग्रामीण बैंक का, तीन बैंक अकाउंट एक गूगल पे नंबर पे चल रहा है। तो चलिए हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देख रहा है, दिख रहा है, उसका स्कैन कोड को हम download करना चाहते हैं। तो चलिए हम इस प्रकार से स्कैन कोड को हम download करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से स्कैन कोड आ गया। यहाँ पे अगर आप चेंज करना चाहते हैं, नहीं आप चाहते हैं कि इस बैंक अकाउंट का नहीं स्कैन कोड हम download करना चाहें, दूसरा बैंक अकाउंट का स्कैन कोड को हम QR code को download करना चाहते हैं, तो दूसरा बैंक अकाउंट के ऊपर आप भी क्लिक कर सकते हैं, या तो फिर उसको भी चेंज करके आप और भी मल्टीपल में है तो आप यहाँ वनांचल ग्रामीण बैंक है उसका बैंक अकाउंट को QR code को download करना चाहते हैं तो उसका भी download कर सकते हैं। तो चलिए हमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का QR code को download करना चाहते हैं। तो यहाँ देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आपको QR code दिखाई देगा, तो आपको उसको अपना फ़ोन में download कर देना है। अगर आपको download नहीं हो रहा तो आपको इस प्रकार से स्क्रीनशॉट कर लेना है। आपका फ़ोन में जिस हिसाब से स्क्रीनशॉट होता है उस हिसाब से अपना स्क्रीनशॉट को कर लीजिए। उसके बाद आपको उस स्क्रीनशॉट को आपको क्या करना है, आपको आपको उस स्क्रीनशॉट को गैलरी में चल जाएगा और उस स्क्रीनशॉट को आपको साइबर कैफ़े में भेज देना है और साइबर कैफ़े से आपको उसको दस रुपये लेगा, आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको उस स्कैन कोड को अपने दुकान या टकसाल में लगा सकते हैं। उसके बाद आपका कस्टमर कोई भी पेमेंट करेगा तो आपका पेमेंट स्कैन कोड के थ्रू आएगा और आपको पेमेंट भी आ जाएगा और आपका कोई भी आइडेंटिफिकेशन उसको नहीं जाएगा। यानी का सिर्फ और सिर्फ आपका नाम उम जा सकता है, लेकिन आपका मोबाइल नंबर के थ्रू जो आप पेमेंट लेते थे वो आपको नहीं जाएगा, जिससे आपको सिक्योरिटी रीजन बचा रहेगा और आप फ्रॉड का शिकार नहीं बन सकते हैं। तो इस प्रकार से आप गूगल पे एप्लीकेशन में जाके स्कैन कोड को download करके या स्क्रीनशॉट करके आप प्रिंट आउट निकाल के अपने दुकान या टकसाल में कहीं भी लगा सकते हैं और आप पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं। इस प्रकार से किसी प्रकार इस प्रकार से किसी तरह का फ्रॉड होने का चांस नहीं रहता है। तो हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर गूगल पे एप्लीकेशन से किसी तरह का कन्फ्यूजन या डाउट रहता है तो आप हमें बेहिचक कमेंट करें, हम उस पर स्पेशल वीडियो बनाने का कोशिश करेंगे। और हमें उम्मीद है ये आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर देखना चाहते हैं तो गूगल पे एप्लीकेशन चलाने में आपको किसी तरह का दिक्कत हो रहा है तो उस टॉपिक का नाम लिख के और आप कमेंट करें, हम उस पर एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे ताकि आप गूगल पे आसानी से चला सकेंगे और आप फ्रॉड का शिकार नहीं बन पाएंगे। तो हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और अगर समझ में आ गया है तो आप अपना राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।